Next question. Question says a parallel beam of light, uh, is incident on a converging lens. तो अपना लेंस जो है, uh, वो converging lens यहाँ पे अपने को दिया हुआ है, parallel to its PA, parallel to its principal axis. Uh, अब अपना सवाल है, as one moves away from the lens on the other side on the principal axis, the intensity of light, हमारे ऑप्शन है remains constant, continuously increase, continuously decrease, या फिर first increase then decrease. Now simple सवाल, इसको ऐसे देखना कि ये मान लीजिए आपका एक लेंस रखा हुआ है और आपकी रेज ऐसे आ रही हैं, अलाइन, ये आपकी rays parallel to principal axis आपकी रेज ऐसे आ रही हैं और ये आपकी रेज इल्यूमिनेटेड सोर्स है, पैरेलल रेज यहाँ पे ऐसे आ रही हैं। अगेन इन रेज को हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे कि ये आपका बहुत ही क्लोज है principal axis के, जिसको हम यहाँ पे आ, वो अज्यूम करेंगे थीटा आपका जो है वो बड़ा स्मॉल एंड ऑल दैट सब, ठीक है। बट आपको विजुअली डिस्प्ले करने के लिए दूर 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 दिखा रखा है, ठीक है। सो ये सारी पैराक्सियल रेज होंगी, तो रेज जब यहाँ पे जाके क्रॉस करेंगी तो ये आपकी कन्वर्ज होंगी यहाँ पे एक पॉइंट जिसको आप कहते हैं फोकस। ये आपकी इन्फानाइट से रेज आ रही है तो फोकस पे आपकी रेज यहाँ पे कन्वर्ज होंगी और उसके बाद ये अपनी अपनी दुनिया में ऐसे आगे मूव ऑन कर जाएँगी, ये आपकी रेज ऐसे आगे मूव कर जाएँगी। नाउ अब ये सवाल ये कहता है, इस सवाल में सिचुएशन ये है कि जब हम इस लोकेशन से आगे यहाँ पे मूव करेंगे, या आपकी एक्स डायरेक्शन ऐसे है कि जब आप यहाँ पे ऑब्जर्वर इधर मूव कर रहा है तो हमारी जो इंटेंसिटी है वो उसका क्या सिनेरियो होएगा। नाउ यहाँ पे नोटिस करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे जब हम नोटिस करेंगे तो जैसे जैसे हम एक्स पे आगे जा रहे हैं और फोकस की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पे आप मूव कर रहे हैं इस principal axis पे, इंटेंसिटी बढ़ेगी और फोकस पे जाके आपको मैक्सिमम इंटेंसिटी महसूस होगी और उसके बाद इंटेंसिटी फिर आपकी कम होती चली जाएगी। ये वही सिनेरियो है कि जैसे आपने बचपन में सनलाइट में कागज़ में या पत्तों में आग लगाई होगी, तो एक लेंस को अगर आप फोकस कर रहे हैं ऐसे कि आपका पत्ते के ऊपर वो आपका फोकल लेंथ पे एग्जैक्टली अगर आपने सूखा कागज़ या फिर सूखा पत्ता रखा हुआ है तो वहाँ पे इंटेंसिटी, सनलाइट की इंटेंसिटी जिसमें आप आराम से ऐसे दिन भर खड़े हो सकते हैं, लेकिन इस लेंस की इंटेंसिटी आपने एक जगह पे कंसंट्रेट कर दी है, वहाँ पे टेम्परेचर आपका इतना राइज हो जाता है कि उस कागज़ में या उस पत्ते में आग लग जाती है। तो इंटेंसिटी जब हम यहाँ जाएँगे तो एक जगह मैक्सिमम आएगी और आगे फिर कम होती चली जाएगी। सो दैट मीन्स ऑप्शन 4 जो है, first increases then decreases, this will be the right answer.